कर्जा बाजारी होने से आए दिन शहर में अपराध हो रहे हैं। ऐसी एक घटना धरमपेठ में भी हुई है। धरमपेठ में एक बाइक सवार ने अपनी बाइक दो लड़कियों के सामने में खड़ी की और उन्हें नकली पिस्तौल दिखाकर अपहरण का प्रयास किया। तभी दोनों लड़कियों ने चीख पुकार की, जिससे आरोपी युवक अपनी बाइक लेकर भाग गया और आरोपी खुद ही जाकर धंतोली थाने में सरेंडर भी किया। कर्जा बाजारी से तंग आकर ये कदम उठाने की बात आरोपी युवक ने पुलिस को बताई। धरमपेठ परिसर में शाम एक सनसनीखेज घटना हुई। एक युवक ने नकली पिस्तौल के दम पर दो बहनों का अपहरण का प्रयास किया। चीख पुकार होने पर वह अपनी बाइक छोड़कर भाग निकला। तुरंत पुलिस विभाग सक्रिय हो गया, लेकिन इसी दौरान आरोपी युवक ने धंतोली थाने में जाकर सरेंडर कर दिया। कर्जा बाजारी होने के कारण यह कदम उठाए जाने की जानकारी उसने पुलिस को दी है। पकड़ा गया युवक कलमना निवासी रोशन विनोद खांडेकर बताया गया है। जानकारी के अनुसार व्यापारी की बेटियां धरमपेठ में खरीदारी करने आई थी। परिसर की दुकान से कपड़े खरीदने के बाद दोनों अपनी कार में जा बैठी। बड़ी बहन ड्राइवर सीट पर, जबकि छोटी बहन उसके बगल में बैठी थी। दोनों के कार में बैठे ही रोशन पिछली सीट पर जा बैठा। युवती ने उसे बाहर निकलने को कहा। इसी दौरान उसने पिस्तौल निकाल ली। पिस्तौल देखते ही दोनों बहनें घबरा गई और जोर-जोर से चिल्लाने लगी। पकड़े जाने के डर से रोशन गाड़ी से उतरकर भाग निकला। घटना की जानकारी कंट्रोल रूम को दे दी गई। खबर मिलते ही डीसीपी विनीता साहू और अंबाझरी के इंस्पेक्टर विजय करे मौके पर पहुंच गए। क्राइम ब्रांच की टीमें भी मौके पर पहुंची। परिसर की दुकानों में लगे सीसीटीवी कैमरे की फुटेज खंगालने पर पता चला रोशन बाइक पर वहां आया था। डीआईजी क्राइम सुनील फुलारी ने तुरंत टीमों से बाइक मालिक का पता लगाने को कहा। रोशन की बाइक पर M H forty nine A T four three four five number था। जांच करने पर पता चला कि नंबर मिनी ट्रक का है। मिनी ट्रक रोशन के पिता विनोद के नाम पर था। पुलिस का संदेह बढ़ गया। वारदात के पीछे किसी अपराधी का हाथ होने का अनुमान लगाया जा रहा है। नकली पिस्तौल से शहर में जो अपहरण का प्रयास किया गया, इससे शहर के नागरिकों में खलबली मच गई है। धरमपेठ से राजकुमार मोड़ के साथ संजय मिरे, INBCN news, nagpur.